Friends, welcome to my YouTube channel. चलिए दोस्तों, हम बात करेंगे कि सपने में पहाड़ देखना कैसा सपना माना जाता है। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरा वही पुराना रिक्वेस्ट रहेगा कि यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल jyotishmind को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ घंटे का बटन दबा लें, जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। दोस्तों, यदि हमको किसी प्रकार के सपने दिखाई देते हैं तो वह हमारे जीवन में बहुत ही ज़्यादा महत्व रखते हैं। यदि आपको किसी प्रकार का सपना दिखाई दे तो दोस्तों समझ लीजिए कि वह सपना आपके जीवन में किसी न किसी प्रकार का शुभ या अशुभ फल देने वाला है। तो दोस्तों, आज हम इसी प्रकार के सपने पे चर्चा करेंगे। सपने में पहाड़ देखना कैसा सपना माना जाता है। दोस्तों, सपने में पहाड़ देखना बेहद ही शुभ और अच्छा सपना माना जाता है। यह सपना हमें यह संकेत देता है कि आपको धन लाभ जल्द ही होगा, लेकिन थोड़ी सी आपको कठिनाइयाँ झेलनी पड़ेगी और साथ ही साथ कठिन परिश्रम करना पड़ेगा, तब जाकर के आपको धन लाभ की अनुभूति प्राप्त होगी। तो दोस्तों, इस सपने का सीधा अर्थ यह है कि यदि आप बहुत ही ज़्यादा कठिन परिश्रम करते हैं तो आपको जल्द ही धन लाभ मिल जाएगा। दोस्तों, यदि आपको ऐसे शुभ फल देने वाले सपने दिखाई देते हैं तो इस सपने का चर्चा अपने परिवार में और किसी सगे संबंधी से ना करें, वरना इस सपने का प्रभाव खत्म हो जाएगा और यह सपना आपको शुभ फल नहीं दे पाएगा। दोस्तों, इस सपने को पूर्ण रूप से साकार बनाने के लिए, इसका पूर्ण रूप से लाभ लेने के लिए आप अपने स्मरण अपने इष्ट देव का मन में ही करें। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना कि आप अपने मन में स्मरण अपने इष्ट देव का जरूर करें, तुरंत ही आपको इस सपने का शुभ फल देखने को मिलेगा। तो मित्रों, दी गई हुई जानकारी यदि पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय लिखना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद मित्रों।